हेलो दोस्तों, INDIA GARH चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कंप्यूटर के महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो हर एक एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं दोस्तों। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आज के वीडियो का पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ के प्राप्त कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूँ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। भारत के सर्वप्रथम स्वदेशी विकसित कंप्यूटर का नाम क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, परम है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। भारतीय सुपर कंप्यूटर का नाम क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, परम है। आप भी ट्राई करते रहिए। भारतीय सुपर कंप्यूटर का जनक कौन कहलाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, विजय भाटकर कहलाते हैं। क्वेश्चन के स्पष्टीकरण देखते हैं। विजय भाटकर को भारतीय सुपर कंप्यूटर का जनक कहा जाता है। उन्होंने उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत के पहले सुपर कंप्यूटर परम आठ हज़ार के विकास में योगदान, महत्वपूर्ण योगदान दिया था, इसीलिए इसको कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। आप भी ट्राई करते रहिए। निम्नलिखित में से कौन सी भाभा प्रणा-, परमाणु अनुसंधान केंद्र द्वारा विकसित सुपर कंप्यूटर परियोजना है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, अनुपम, अनुप है। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आप भी ट्राई करते रहिए। सुपर कंप्यूटर के लिए शब्द लंबाई की परास होती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, चौंसठ बिट तक होती है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। पर्सनल कंप्यूटर के लिए शब्द लंबाई की परास बत्तीस बिट या चार बाइट होती है। सुपर कंप्यूटर के लिए शब्द लंबाई की परास चौंसठ बिट या आठ बाइट होती है। चलिए नेक्स्ट की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सबसे बड़ा, सबसे तेज और सबसे महंगा कंप्यूटर है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, सुपर कंप्यूटर है। सबसे बड़ा, सबसे तेज और सबसे महंगा है तो सुपर कंप्यूटर है। पर्सनल कंप्यूटर, लैपटॉप, नोटबुक की तुलना में सुपर कंप्यूटर सबसे अधिक तीव्र क्षमता, सबसे महंगा व सबसे अधिक स्मृति क्षमता वाला है। चलिए नेक्स्ट की ओर बढ़ते हैं। विश्व की द्रुतम कंप्यूटर निष्पादित कर पाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। विश्व का सबसे तेज कंप्यूटर है, प्रश्नकाल के अनुसार विश्व का सबसे तेज कंप्यूटर टीआईओ आई ए था, लेकिन जब था जबकि वर्तमान में विश्व का सबसे तेज कंप्यूटर अमेरिका का समिट है दोस्तों। एग्जाम में अगर इस टाइप का क्वेश्चन आएगा दोस्तों, इस क्वेश्चन आएगा, यदि समिट रहेगा तो उसको आपको क्लिक करना है, ठीक है, उसको वही उसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सुपर कंप्यूटर मैजिक क्यूब जिनका हाल ही में उद्घाटन हुआ है, निम्नलिखित में से किस देश ने बनाया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, चीन ने बनाया है। क्वेश्चन के स्पष्टीकरण देखते हैं। सुपर कंप्यूटर मैजिक क्यूब को चीन ने बनाया है। इस कंप्यूटर की सहायता से हजारों वर्ष बाद पृथ्वी के मौसम बदलाव की गणना की जा सकती है, अर्थात कंप्यूटर की सहायता से सैकड़ों हजारों वर्ष बाद बादल किस प्रकार बनेंगे और मौसम परिवर्तन क्रम किस प्रकार का होगा आदि गणनाएं वर्तमान में ही की जा सकती है। चलिए नेक्स्ट की ओर बढ़ते हैं। वाई टू के समस्या संबंधित है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, ईस्वी सन के अंतिम दिनों शब्दों के शून्य हो जाने की दशा में उनका प्रतिस्थायी ढूंढना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इस शताब्दी के समाप्त होने पर वर्तमान कार्यरत उपकरणों के उपयोग करने में बहुत कठिनाई होगी तथा सुधारने में भारी व्यय संभावित है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, कंप्यूटर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, आप भी ट्राई करते रहिए। कौन मस्तिष्क की कार्यप्रणाली की नकल करने वाला सबसे छोटा और सबसे तीव्र गति वाला कंप्यूटर होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, क्वांटम कंप्यूटर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, आप भी ट्राई करते रहिए। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? वाई के टू राइट है, गठिया यूरिक एसिड राइट है, ध्वनि प्रदूषण डेसिबल से है, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो डी है। परम सुमेलित नहीं है तो डी वाला नहीं है, पृथ्वी के मिसाइल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। डब्ल्यू एल एल का अर्थ है, इसका पूरा नाम पूछ रहा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा C, wireless in local loop है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
Indian Institute of Remote Sensing है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, देहरादून में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। भारतीय रिमोट सेंसिंग संस्थान स्थित है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, देहरादून। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सूची वन को सूची टू से सुमेलित कीजिए। सूचियों के नीचे दिए गए कोटों को सही उत्तर चयन कीजिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो बी है दोस्तों। इस तरह से आप उसको सुमेलित कर सकते हैं। इसका राइट आंसर बी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इस तरह से इसका सुमेलित है तो आप एक नज़र देख लीजिए। ऊर्जा का रूपांतरण युक्ति प्रक्रम, ऊष्मा वैद्युत सौर सेल, वैद्युत से ध्वनि लाउड स्पीकर, द्रव्यमान में ऊष्मा नाभिकीय रिएक्टर, रासायनिक में ऊष्मा का प्रकाश तो ईंधन धनान है। चलिए नेक्स्ट की ओर बढ़ते हैं। साइकिल और कारों में वायरिंग का प्रयोग होता है क्यों? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, पहिया और धुरी के बीच संस्पर्श का प्रभावित क्षेत्र घट जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा उद्योग चुंबकीय स्याही गुण पहचान कर प्राथमिक प्रयोग, प्रयोग करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, बैंक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, आप भी ट्राई करते रहिए। किस प्रकार के कंप्यूटर का सर्वाधिक प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, माइक्रो कंप्यूटर का उपयोग अधिकतर किया जाता है। चलिए, आजकल सर्वाधिक प्रयोग किए जाने वाले कंप्यूटर माइक्रो कंप्यूटर के अंतर्गत desktop computer, game consoles, laptop, notebook, tablet computer, smartphone आदि इसके अंतर्गत आते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। एक डिजिटल घड़ी किस प्रकार का कंप्यूटर हो सकता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, इमीडिएट कंप्यूटर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्न में लेजर किस्मों में कौन सा लेजर प्रिंटर में प्रयुक्त होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, सेमीकंडक्टर लेजर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, आप भी ट्राई करते रहिए।
लेजर प्रिंटर में निम्नलिखित में से कौन सा एक लेजर प्रकाश प्रयुक्त होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, अर्धचालक लेजर होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। डेस्कटॉप छपाई के लिए आमतौर पर किस प्रिंटर का प्रयोग किया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, लेजर प्रिंटर का उपयोग किया जाता है। ये वीडियो आप लोग को कैसा लगा दोस्तों कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। यदि मेरे इस वीडियो से आपको हेल्पफुल मिला हो तब मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, like, share, comment. Thanks for watching INDIA GARH.